हेलो, गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए चंद्रगुप्त मौर्य का प्रारंभिक जीवन के बारे में नया वीडियो, जिसमें हम आपको चंद्रगुप्त मौर्य की उत्पत्ति, चंद्रगुप्त मौर्य का इतिहास, चंद्रगुप्त मौर्य का प्रारंभिक जीवन, इन सब के बारे में आपको बताएंगे। तो देखिएगा, ये सब पढ़ने से पहले आप लोगों से हमारी रिक्वेस्ट है कि आप हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब करें, ताकि इतिहास से संबंधित नई नई जानकारी जो परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है आपको मिल सके। तो देखिएगा, बिना समय गंवाए हम पढ़ते हैं चंद्रगुप्त मौर्य का प्रारंभिक जीवन। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, पहले वाले वीडियोस में हमने चंद्रगुप्त मौर्य की उत्पत्ति से संबंधित बातें पढ़ी थी, जिसमें विभिन्न मत थे। भाई ब्राह्मण ग्रंथ क्या कहते हैं, पुराण क्या कहते हैं, जैन बौद्ध धर्म क्या कहते हैं, इन सब के बारे में हमने पहले पढ़ा था। तो देखिएगा, जो ब्राह्मण ग्रंथ हैं उनमें जो चंद्रगुप्त मौर्य है उसको शूद्र बताया है, जबकि बौद्ध और जैन धर्म के जो ग्रंथ हैं वो चंद्रगुप्त मौर्य को क्षत्रिय बताते हैं। तो देखिएगा, हम पढ़ते हैं चंद्रगुप्त मौर्य का प्रारंभिक जीवन। मौर्य साम्राज्य का संस्थापक सम्राट इतिहास में चंद्रगुप्त के नाम से विख्यात है और चंद्रगुप्त मौर्य ने 323 से लेके दो सौ पचानवे ईसा पूर्व तक शासन किया था। चंद्रगुप्त मौर्य भारत के उन महानतम सम्राटों में से है जिन्होंने अपने व्यक्तित्व तथा कृतित्वों से इतिहास के पृष्ठों में क्रांतिकारी परिवर्तन उत्पन्न किया है। ठीक है ना। तो जैसे कि पहले आपका जो मगध महाजनपद था उसके बारे में हमने पढ़ा है, जो हर्यक वंश था, शिशुनाग वंश था, नंद वंश था, उसके बाद में आता आपका मौर्य वंश। तो ये वही मौर्य वंश का शासक है चंद्रगुप्त मौर्य, जिसने एक क्रांतिकारी परिवर्तन भारत में लाया था यह है। और चंद्रगुप्त मौर्य ने भारत को मकदूनी दासता से मुक्त करवाया, नंदों के घृणित एवं अत्याचारपूर्ण शासन से जनता को मुक्त करवाया। इन सब के साथ ही देश को राजनीतिक एकता के सूत्र में संगठित करने का श्रेय भी चंद्रगुप्त को ही जाता है। यहीं से साम्राज्य स्टार्ट होता है। चंद्रगुप्त मौर्य ने चाणक्य की सहायता से घनानंद की हत्या की। जो नंदवंश का शासक था घनानंद, उसकी हत्या करता चंद्रगुप्त मौर्य, वो चाणक्य की सहायता से, और मगध में मौर्य साम्राज्य की स्थापना की। इसकी जानकारी विशाखादत्त रचित जो मुद्रा राक्षस है उससे, यूनानी स्रोतों से, पुराणों से, जैन ग्रंथ परिशिष्ट पर्वन जो हेमचंद्र द्वारा कृत है उससे, और आर्य मंजूश्री मूलकल्प है, इन सबसे मिलती है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने चाणक्य की सहायता से घनानंद की हत्या की थी और मगध साम्राज्य में मौर्य साम्राज्य की स्थापना की थी। ठीक है, मगध को जीतने से पहले चंद्रगुप्त ने पंजाब के यूनानियों के अधीन के क्षेत्रों को जीता था। इसके लिए चोर, डकैत, जनजातियां, मल्लेच्छ जो विदेशी थे उनको कहा जाता था, से अपनी सेना बनाई। इसका विवरण जस्टिन द्वारा रचित एपिटोम से मिलता है, जिसमें लिखा है कि छह लाख की सेना इकट्ठी कर चंद्रगुप्त ने पंजाब को जीता था। ठीक है। 305 ईसा पूर्व में सिंधु नदी के तट पर सेल्यूकस निकेटर से चंद्रगुप्त का युद्ध होता है, जिसमें सेल्यूकस की हार हुई। इसका वर्णन एकमात्र यूनानी इतिहासकार एपियानस ने दिया और पराजित सेल्यूकस ने चंद्रगुप्त को एरियाना का क्षेत्र दिया था। ठीक है, अब देखिएगा अपन देखते हैं चंद्रगुप्त मौर्य की उत्पत्ति से संबंधित विभिन्न मत। तो चंद्रगुप्त मौर्य की उत्पत्ति के समान ही उसका प्रारंभिक जीवन भी अंधकारपूर्ण है। ठीक है ना, उसका प्रारंभिक जीवन कैसा था, उत्पत्ति से संबंधित मत हमने पहले पढ़े हैं, अब उसके प्रारंभिक जीवन के बारे में देखते हैं। उसके प्रारंभिक जीवन के ज्ञान के लिए हमें मुख्यतः बौद्ध स्रोतों पर ही निर्भर रहना पड़ता है। यद्यपि वह साधारण कुल में उत्पन्न हुआ था, तथापि बचपन से ही उसमें उज्जवल भविष्य के सूचक महानता के सभी लक्षण विद्यमान थे। बौद्ध ग्रंथों के अनुसार चंद्रगुप्त का पिता मौर्य नगर का प्रमुख था। जब वह अपनी माता के गर्भ में था तभी उसके पिता की किसी सीमांत युद्ध में मृत्यु हो गई। उसकी माता अपने भाइयों द्वारा पाटलिपुत्र में सुरक्षा के निमित्त पहुंचा दी गई थी। यहीं चंद्रगुप्त का जन्म हुआ। जन्म के साथ ही वह एक गोपालक को समर्पित कर दिया गया। अपनी प्रतिभा के कारण उसने शीघ्र ही अपने समवयस्क बालकों में प्रमुखता हासिल कर ली। वह बालकों की मंडली का राजा बनकर उनके आपसी झगड़ों का फैसला किया करता था। इसी प्रकार एक दिन जब वह राजकीलम् नामक खेल में व्यस्त था, चाणक्य उधर से निकला। अपनी सूक्ष्म दृष्टि से उसने इस बालक के भावी गुणों का अनुमान लगा लिया। उसने शिकारी को एक हजार कार्षापण देकर चंद्रगुप्त को खरीद लिया। चंद्रगुप्त के साथ चाणक्य तक्षशिला आता है और तक्षशिला उस समय विद्या का केंद्र था और चाणक्य वहां का आचार्य था। उसने चंद्रगुप्त को सभी कलाओं तथा विद्याओं की विधिवत शिक्षा दी। अति शीघ्र वह सभी विद्याओं में पारंगत हो गया। यह युद्ध विद्या में भी पर्याप्त निपुण हो चुका था। ठीक है, ऐसा लगता है कि तक्षशिला में ही सैनिक शिक्षा ग्रहण करते हुए वह अपने समय के एक महान विजेता सिकंदर से मिला था तथा वह उसके सैनिक प्रशिक्षण का एक एक अंग भी बन गया था। चंद्रगुप्त के विषय में प्लूटार्क तथा जस्टिन जैसे लेखकों ने बड़ा ही रोचक विवरण दिया है। जस्टिन हमें बताता है कि सिकंदर उसकी स्पष्टवादिता से बड़ा रुष्ट हुआ तथा उसे मार डालने का आदेश दिया, किंतु शीघ्रता से भागकर उसने अपनी जान बचाई थी। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने चंद्रगुप्त मौर्य की जो महत्वपूर्ण उपलब्धि हैं उनके बारे में और उसके प्रारंभिक जीवन के बारे में पढ़ा। और आगे भी हम चंद्रगुप्त मौर्य का साम्राज्य विस्तार है, चंद्रगुप्त मौर्य की उपलब्धियां हैं, उसका जो शासन, उसकी जो शासन व्यवस्था है, इन सभी के बारे में पढ़ेंगे। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।